हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो हमारा क्वेश्चन है, समावेशी शिक्षा एकीकृत शिक्षा से किस प्रकार भिन्न है, विशेष आवश्यकता वाले बालकों की शिक्षा का वर्णन कीजिए। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो ये क्वेश्चन है इसका मैं आप लोगों को आंसर बताने वाला हूँ। तो चलिए आंसर में हम लिखेंगे कि समावेशी शिक्षा और एकीकृत शिक्षा दोनों ही आपस में संबंधित हैं, लेकिन इनमें थोड़ा अंतर है। तो इसमें हम जो है सबसे पहले फर्स्ट हेडिंग डालेंगे समावेशी शिक्षा। तो इसमें हम लिखेंगे इसका मतलब है सभी छात्रों को समाहित करना, भले ही वे सामाजिक या शिक्षात्मक रूप से विभिन्न हो। इसमें समृद्धि, सामाजिक न्याय और समानता की भावना होती है, जिससे समाज में विभिन्न समृद्धि वर्गों के छात्रों को लाभ होता है। फिर आगे हम इसमें लिखेंगे एकीकृत शिक्षा। तो इसमें हम लिखेंगे यह शिक्षा सिर्फ सामाजिक रूप से होने वाले भेदों को ध्यान में नहीं रखती, बल्कि इसमें शिक्षा के अंक में भी समृद्धि होती है ताकि सभी छात्रों को बराबरी मिले। फिर नेक्स्ट हेडिंग हो जाएगी विशेष आवश्यकता वाले बालकों की शिक्षा। तो इसमें हम लिखेंगे कि इसमें विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को समर्थन और विशेष शिक्षा प्रदान करने का प्रयास किया जाता है ताकि उन्हें समाज में समाहित किया जा सके। इसमें उनकी व्यक्तिगत ज़रूरतों और क्षमताओं को ध्यान में रखा जाता है ताकि उन्हें सफलता मिल सके। तो दोस्तों ये था इस क्वेश्चन का आंसर। और आप लोगों को बता दूं कि आप लोगों के लिए मैंने एक WhatsApp Group भी बनाया हुआ है। अगर आप लोगों ने जो हमारा WhatsApp Group है वो ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में WhatsApp Group का लिंक दिया हुआ है, तो आप लोग क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आप लोगों को ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपको हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and have a good day.